चलो बात करते हैं बहुपद शेषफल प्रमेय की। अब इसमें अगर हमें कोई बहुपद दिया गया है जैसे कि px, और उसे अगर हम विभाजित करें एक दूसरे रेखीय बहुपद से, एक घाती बहुपद से, जैसे कि x ऋण a, तो ऐसी स्थिति में हमें जो शेषफल मिलता है, शेषफल समझो कि मैं यहाँ नाम देता हूँ r, तो वो हमें बराबर मिलता है p a के। तो ये है बहुपद शेषफल प्रमेय। तो चलो इसे ज़रा अच्छे प्रकार से समझाने के लिए मैं एक उदाहरण लेता हूँ। तो उदाहरण में मैं एक बहुपद लेता हूँ, समझो कि px, मैं एक द्विघाती बहुपद लेता हूँ, पर ये सही है और ये सच है हर एक घात की बहुपद के लिए। तो मैं यहाँ लेता हूँ, समझो तीन गुणा x का वर्ग ऋण चार एक्स धन सात। अब समझो कि मैं इसे विभाजित करना चाहता हूँ एक रेखीय बहुपद से, समझो कि x ऋण एक, यानी कि हम विभाजित कर रहे हैं तीन गुणा x का वर्ग ऋण चार एक्स धन सात को हम विभाजित कर रहे हैं x ऋण एक से। तो ऐसी स्थिति में बहुपद शेषफल प्रमेय से हमें क्या मिलेगा? हमें मिलेगा ऐसी स्थिति में कि जो हमारा शेषफल आएगा, समझो r, वो बराबर होगा p a के। इस स्थिति में जो a है वो है एक, तो यानी कि हमें जो शेषफल मिलने वाला है वो मिलने वाला है p एक। अब ये तो हम विभाजित कर सकते हैं बीजीय दीर्घ विभाजन विधि से। तो क्यों ना तुम इस वीडियो को यहाँ रोको और इसे बीजीय दीर्घ विभाजन विधि से करके देखो कि शेषफल क्या मिलता है। और अगर तुम्हें बीजीय दीर्घ विभाजन विधि के बारे में नहीं पता है तो हमने उसे दूसरे वीडियो में देखा है कि वो क्या होता है और किस तरह से करते हैं, तो वो वीडियो देख के फिर वापस आओ यहाँ पे। तो चलो अब इसे साथ में करते हैं। तो हमें विभाजित करना है तीन गुणा x का वर्ग ऋण चार एक्स धन सात को हमें इसे विभाजित करना है। हमें इसे किससे विभाजित करना है? हमें इसे विभाजित करना है x ऋण एक से। अब दीर्घ विभाजन में हम इस भाज्य की सबसे ऊंची घात का पद लेकर उसे विभाजित करते हैं, उसे हम विभाजित करते हैं भाजक के सबसे ऊंची घात की पद से। तो यानी कि हमें विभाजित करना है तीन गुणा x का वर्ग को हमें विभाजित करना है इससे, यानी कि x से। तो ये जब हम विभाजित करेंगे तो हमें उत्तर में मिलेगा यहाँ पे तीन एक्स। तो हमें जो भागफल मिल रहा है वो मिल रहा है तीन एक्स। अब यहाँ पे इस भाजक को हम इस भागफल से गुणा करेंगे तो यहाँ हमें मिलेगा x गुणा तीन एक्स हमें मिल जाएगा तीन एक्स का वर्ग, ऋण एक गुणा तीन एक्स हमें मिलेगा ऋण तीन एक्स।
और अब हमें इस बहुपद में से ये बहुपद घटाना है, तो चलो वो करते हैं। तो इसे हमें घटाना है, तो ये जो है ये धन है, ये हो जाएगा ऋण, और ये जो ऋण है ये हो जाएगा धन। घटाने पे इनके चिन्ह बदल जाएंगे। हमें मिलेगा तीन एक्स का वर्ग ऋण तीन एक्स का वर्ग, ये तो पूरा कट जाएगा, और यहाँ पे हमारे पास है ऋण चार एक्स और धन तीन एक्स, यानी कि हमें यहाँ मिलेगा ऋण एक्स। और चलो ये नीचे ले लेते हैं यहाँ पे, तो हमारे पास और आ जाएगा धन सात। तो अब हमारे पास ये बहुपद है जिसे हमें इस बहुपद से विभाजित करना है। तो इसकी सबसे ऊंची घात है ऋण एक्स, सबसे ऊंची घात का पद ऋण एक्स, जिसे हमें विभाजित करना है सबसे ऊंची घात के पद से, यहां से जो है x। तो उत्तर में हमें मिलेगा ऋण एक। तो हमें जो भागफल मिल रहा है इस बहुपद को इस बहुपद से विभाजित करने के, तो वो मिल रहा है हमें ऋण एक। अब इस बहुपद को जब हम ऋण एक से गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा x गुणा ऋण एक, ये हो जाएगा ऋण x, ऋण एक गुणा ऋण एक, ये हो जाएगा धन एक। और अब हमें इस बहुपद में से ये बहुपद घटाना होगा, घटाना है तो ये जो ऋण का चिन्ह है ये बदल जाएगा धन में, और ये धन का चिन्ह बदल जाएगा ऋण में। तो हमें उत्तर में क्या मिलेगा? हमें उत्तर में मिलेगा ऋण x और धन x, ये तो कट जाएगा, यहाँ है धन सात और ऋण एक, यानी कि हमें मिलेगा छः। तो ये रहा हमारा शेषफल, शेषफल यानी कि आर, तो ये हमारा शेषफल मिला हमें छः। अब ये शेषफल क्यों है? क्योंकि इसकी जो घात है, इसकी घात हो चुकी है शून्य, और जो हमारा भाजक है उसकी घात है एक, यानी इसकी घात भाजक की घात से कम हो चुकी है, यानी अब ये और विभाजित नहीं होगा। तो यही है हमारा शेषफल। तो अब हमें शेषफल मिल गया वीजीए दीर्घ विभाजन विधि से, ये मैं यहाँ हटा देता हूँ, तो वो हमें मिल रहा है छः। लेकिन हम जानना चाहते हैं क्या बहुपद शेषफल प्रमेय से भी हमें यही शेषफल मिल रहा है। तो बहुपद शेषफल प्रमेय से जब इस बहुपद को इस बहुपद से विभाजित करते हैं तो हमें शेषफल मिलता है P1। तो चलो देखते हैं कि P1 क्या है। तो इस बहुपद में हम x की जगह डाल देते हैं एक और देखते हैं हमें क्या मिलता है। तो P1 बराबर होगा तीन गुणा x की जगह हमें एक रखना है, तो ये है एक का वर्ग ऋण चार x की जगह हमें एक रखना है, तो ये चार गुणा एक धन सात। तो ये बराबर है तीन गुणा एक का वर्ग यानी कि तीन ऋण चार गुणा एक यानी कि ऋण चार, और यहाँ पे है धन सात। तो हमें P1 क्या मिल रहा है? हमें P1 मिल रहा है तीन ऋण चार यानी कि ऋण एक धन सात, यानी कि ये हमें मिल रहा है छः।
तो बिल्कुल सही, यानी कि जो हमें यहाँ शेषफल प्रमेय से जो शेषफल मिल रहा है वो बराबर है P1 के, जो हमें मिला था यहाँ पे 6। तो अब इस बहुपद शेषफल प्रमेय का फायदा क्या है? इसका फायदा ये है कि हमें कोई भी बहुपद दिया हो और उसे जब हम एक रेखीय बहुपद से विभाजित करेंगे तो अगर हमें भागफल में रुचि नहीं है और हम जानना चाहते हैं कि सिर्फ इसका शेषफल क्या होगा, तो हमें ये बीजीय दीर्घ विभाजन करने की ज़रूरत नहीं है। हम सीधे सीधे इसमें x की जगह अगर ये एक डाल देंगे जैसे हमने यहाँ पे किया, या x की जगह हम a डाल देंगे PA, तो वो होगा हमारा भागफल। ये होता है बहुपद शेषफल प्रमेय और इसे हम आने वाले वीडियो में सिद्ध भी करेंगे।